अपने पहले दिन पब्लिक स्पीकिंग को सीखा, दूसरे दिन आपने अपनी स्ट्रेंथ को जाना और तीसरे दिन आपने ओडियन्स के टेस्ट को जाना अब आता है what you want to speak, आपका main content क्या है, केसे आपके main content को आपको prepare करना चाहिए आपको किसी भी जगा पर अगर बोलना है तो उसका एक roadmap आपको अपके mind में set करना पड़ेगा उस roadmap के हिसाब से आपको अपनी हर बार की content को prepare करना पड़ेगा अगर आपने इस six steps के roadmap को अपने जहन में बिठा लिया तो दुनिया की किसी भी speech को आपको बोलने में आसानी होगी और ये six steps के roadmap है, set your own statement, set story, set some statistics, set some questions, set some examples and end your statement घर में घरवालों के सामने, office में presentation हो, seminar हो, या public speaking हो, किसी भी जगह अगर आपकी speech हो तो ये six steps के roadmap आपको सबसे जादा उपयोगी होगे आज हम पूरे इस six steps को एक real example के साथ समझेंगे मान लीजिए अगर मुझको आपको Corona disease के ऊपर presentation देना हो, तो मैं इस six steps को किस तरीके से utilize करके अपनी speech को तयार करूंगा first, set your own statement, तो अगर इस example के साथ समझना हो तो I will tell you Hi friends, I am going to give you my presentation on Corona disease, I am sure it will help you to understand how dangerous this virus is यहाँ पर मैंने अपने आपके बारे में नहीं बोला, मैं क्या हूँ वो नहीं बोला, मैंने सीधा impact कर दिया Corona क्या है और Corona का impact क्या होगा वो सीधा public को connect करता है second step, set one story, पुराणों में कहा गया है, जब जब इनसानों ने अपनी हदों को पार किया है, तब तक उन्होंने खामियाजा भुगता है यहाँ पर मैंने पुराणों, when I say the sentence पुराणों में, तब यह कही न कहीं public के mind में impact करता है क्यूंकि story और history के बारे में हर एक public से हम connect हो पाएंगे इसलिए आपको कोई भी speech तयार करनी हो, अगर आपको किसी भी topic के उपर speech को तयार करना हो क्यूंकि आप जब public को question पूछते हो, तब उनकी curiosity को आप बढ़ाते हो लागि इसी example को अगर हम continue करें ता, well ask the question coronavirus को corona क्यों बुलाया जाता है, corona सबसे पहले किसको हुआ था इन दोनों question में curiosity है, जिस coronavirus को public सारी जानती है उनके लिए सायद ये दोनों प्रसन नए है, इसलिए उनकी curiosity बढ़ेगी उनकी curiosity बढ़ने से वो आपके साथ connect हो जाएगे fourth one, set some statistics, जब भी आप कुछ भी बोल रहे हो तब उसके साथ अगर आपके साथ statistic है, तो आपका उस topic पर survey, आपका उस topic पर knowledge ज्यादा है वो public के mind पे impact करेगा, जैसे कि अब तक 7 लाग से ज्यादा corona के patient संक्रमित हो चुके है, इटली में 11,000 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है, ये 60 से 80 साल की उम्रवाले लोगों को ज्यादा impact करता है, corona का मृत्यूदर 0.2% है, इसे statistic बोलने से आपका depth knowledge दिखता है, fifth, set some example, आप जहाँ पर बोल रहे हो उसमें आपके topic के related कोई भी example बोलने से आप अपनी public को retrive कर पा रहे हो, जैसे कि इसी example में आविल से एसा ही एक virus plague भी आया था, एसा एक virus fine flu भी आया था, और 100 साल पहले जिसने 5 करोड से जादा इंसानों की जान ली थी, वो Spanish flu भी था ऐसे example से आप public को अपने साथ retrival कर पाओगे 6. Your own end statement, याद रखना friends, आपकी speech के आखरी सब्द ही लोगों की जहन में रहते इसलिए आपका end statement emotional होना चाहिए, जैसे कि अगर कोरोना से बचना है तो social distance में मानना पड़ेगा, अपने खुद का सैयम ही हमारे लिए अब आखरी आस है Thanks for listening me, sharing the knowledge is gaining the knowledge for me यहाँ पर मैंने emotional statement के जरिये public के जहन में अपने सब्द को छोड़ दिया दुनिया का कोई भी topic आप ले लीजे friends, believe me, इस 6 steps के roadmap को use करके आप किसी भी speech को बहतरीन तरीके से तयार कर पाओगे, so I am giving you a task today, आप कोई भी एक topic लीजिए, उसको इस 6 steps के roadmap से prepare कीजिए आपके लिए आसान हो जाया और मुझे comment box में लिखना मत बुलना कि कौन से topics पर आपने अपनी speech को बनाया अगर आपके जीवन में बदलाव आ रहा है तो don't forget to share, like and subscribe to this channel देर से बनो लेकिन बहतर बनो क्योंकि दुनिया बदलते वक्त के साथ खेरियत नहीं हैसियत पूछती है सोचिएगा जरूर कल फिर मिलेंगे super 30 talks आज की बात में तब तक के लिए take care of yourself, thank you very much कर दो क्योंकि दुटिए नहीं है